अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आप सब अच्छे ही होंगे। Zainab ki rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं, माह रमज़ान का महीना ख़त्म होने पे है। इस महीने में अगर इफ्तारी के वक्त रगड़ा चाट नहीं बनाया तो क्या बात है। आज मैं बताने वाली हूँ बॉम्बे स्टाइल स्ट्रीट फूड रगड़ा रगड़ा चाट की रेसिपी। इसके लिए हमें ले लेना है पाव किलो वाइट मटर, यानी कि वटाने। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसे हमने रात भर भिगो दिए थे। बिल्कुल बारीक बारीक जो मटर आते हैं ना, उस वही मटर आप लोगों ने लेना है, मोटे मटर नहीं ले लेना है। इसे रात भर भिगो दिया था और साफ पानी से धो लिया था। थोड़ा पानी डालकर हमें कुकर में डाल देना है। इसमें इतना भर पानी डालना है कि मटर जो है, मटाने जो है हमारे अच्छे से उसमें पानी में डूब जाए। इससे ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है। और डाल देना है स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक और चिपटी भर इसमें मैं सोडा खार डाल रही हूँ, यानी कि खाने का सोडा। बस चिपटी भर डालना है क्योंकि हमने इसे रात भर अच्छे से भिगो दिया था। कुकर का ढक्कन कर देना है बंद और इससे हमें सिर्फ तीन सीटी लेना है, इससे ज़्यादा सीटी हम नहीं लेंगे। जब तक कुकर में सीटी आती है हम यहाँ पर बना देते हैं street style ragda chaat बना रहे हैं। इसके लिए हमें तीखी चटनी की ज़रूरत है। तो यहाँ पर हमने ले लिया है कोथमीर, वो भी हरे हरे डंठल वाली, और डाल देना है चार से पाँच हरी मिर्ची और छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे दो हिस्सों में काट लिया है और डाल देना है आधा नींबू का रस। अब हमें इसे ग्राइंड कर लेना है, लेकिन हम इसमें पानी की जगह पे बर्फ़ का इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारी चटनी का कलर जो है हरा सा बरकरार रहे। तो देखिए चटनी हमारी पीस चुकी है। अब हम इसे एक छोटे से बोल में निकाल लेते हैं। और ये देखिए हमारी हरी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है और यहाँ पर तीन सीटी भी आ चुकी है। मटर में हमने एक अदद छोटा सा आलू भी डाला था जिसकी शूटिंग आ नहीं पाई थी। आप लोगों को दिख रहा होगा मटर के अंदर आलू भी है। इसमें से दो तीन आलू को हम मैश कर लेते हैं ताकि रगड़ा में अच्छी खासी थिकनेस आएगी और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगेगा रगड़ा हमारा। तो यहाँ पर हम थोड़े से आलू भी मैश कर लेते हैं और थोड़े से मटर को भी मैश कर लेते हैं ताकि जो इसका पानी है वो गाढ़ा सा हो जाएगा।
क्या कर रहे हो?
और ये देखिए मटर और आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब रख देते हैं कढ़ाई और इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा तेल। ये लगभग दो से तीन चम्मच टेबल स्पून जितना तेल लगेगा हमें, इसमें ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं होता है। तो इसमें डाल देना है मसाले की चम्मच से एक चम्मच जीरा और जीरा अच्छे से फूटने लगे तब डाल देना है इसमें एक छोटी डली प्याज जिसे हमने बारीक सा चॉप कर लिया था।
ये हल्दी पाउडर है।
इस तरीके से बारीक बारीक सा चॉप कर कर डालना है और प्याज का थोड़ा कच्चापन दूर होने तक इसे हमें पकाना है। और ये देखिए, प्याज को हमने अच्छे से सोते कर लिया है, इसका कच्चापन भी दूर हो चुका है। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक मसाले की चम्मच से ले लिया है जीरा पाउडर और डाल देना है एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर। मसाले डालते वक्त हमें गैस की फ्लेम को स्लो रखना है, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएंगे। अब डाल देना है एक चम्मच भरकर हल्दी पाउडर और डाल देना है डेढ़ चम्मच भरकर मिर्ची पाउडर। ये तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है। सभी मसालों को डालकर इसे हमें सोते करना है। थोड़ा सा मसाले का कच्चापन दूर हो जाए तब हम इसमें डाल देना है एक छोटा सा बारीक कटा हुआ टमाटर। इसे डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारे टमाटर जल्दी से गल जाए इसके लिए हम थोड़ा सा इस पर नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा ध्यान से डालिएगा क्योंकि हमने मटर उबालने के वक्त भी नमक का इस्तेमाल किया था, तो इसमें हम थोड़ा नमक कम ही डालेंगे। और नमक डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम इसे अच्छे से भूनेंगे ताकि टमाटर जो है हमारे अच्छे मसाले में मिक्स हो जाए और टमाटर गल जाए। तो इसे हम थोड़ी देर के लिए टमाटर को गलने के लिए ढककर पकने देते हैं। और ये देखिए, टमाटर हमारे अच्छे से पक चुके हैं और मसालों में मिक्स भी हो चुके हैं और जो हमारे मसाले हैं वो भी लगभग पक ही चुके हैं। तो यहाँ पर हमें अब डाल देना है गरम मसाला पाउडर। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर लिया है, इसे हम डाल देंगे और बाकी के जो मसाले भी प्लेट पे चिपके हुए थे वो भी इसमें डल चुके हैं। ये सब डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमेशा ध्यान रखना है कि गरम मसाला हमें आखिर में ही डालना है। गरम मसाले को भी हमें अच्छे से सोते करना है और कुछ सेकंड के लिए पकाना है। चुका है। अब ये जो मटर और आलू हमने उबाल के रखे थे इसे इसमें हमें डाल देना है और आहिस्ता आहिस्ता हिलाते हुए गैस की फ्लेम को स्लो रखना है और आहिस्ता आहिस्ता हिलाते हुए हमें मसाले में मटर और आलू को अच्छे से मिक्स कर देना है। और ये देखिए, मसालों के अंदर हमारा रगड़ा चाट अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसका कलर भी आप लोगों को दिख रहा होगा। अब हमें इसे कुछ सेकंड के लिए ढककर पकने देना है ताकि मसाले और अच्छे से रगड़े के अंदर मिक्स हो जाए और ये एकदम स्वादिष्ट बनकर रेडी हो। तो ये देखिए, ये एक उबाल आ चुका है। अब हमें इसे ढककर रख देना है। अभी मैं आप लोगों को एक बोल में सर्व करके भी दिखाती हूँ। इस स्टेज पर आकर अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा कि मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, कैसी बनी और आप लोग ने आप लोग ने ये रेसिपी बनाई तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। इससे मेरे हौसले को काफ़ी इजाफ़ा मिलता है और नई नई रेसिपी बनाने का काफ़ी हौसला मिलता है। तो प्लीज़ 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 आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बोल में रगड़ा डालने के बाद उस पर ऊपर से डाल देना है खट्टी मीठी चटनी, ये घर की बना के रखी हुई थी, वो खट्टी मीठी चटनी डाल रही हूँ। और जो हमने तीखी चटनी बना के रखी थी वो अब ऊपर से डाल देना है। और डाल देना है चाट मसाला थोड़ा सा ऊपर से, और डाल देना है धनिया और पुदीना। अगर पुदीना हो तो वो भी डाल दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़।